Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 23। और cylindrical container with diameter of base 56 centimetre. तो एक cylindrical कंटेनर है और इसका diameter दे दिया है बेस का, वो है 56 सेंटीमीटर। मतलब कि ये मान लीजिए आपका है cylindrical कंटेनर और इसका जो diameter है मीन्स यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जो ये लेंथ है वो दे दिया है 56 centimetre, 56 centimetre, okay, diameter. और कह रहा है contains sufficient water to submerge. अब ये जो कह रहा है कि ये जो कंटेनर है cylindrical, इसके अंदर सफिशिएंट वाटर है, मतलब पर्याप्त मात्रा में वाटर है टू सबमर्ज, मतलब डुबाने के लिए किसको, और rectangular solid of iron, एक rectangular solid of iron को इसमें डुबाने के लिए सफिशिएंट वाटर है। और इस rectangular जो solid of iron है इसका डायमेंशन दे दिया है 32 centimetre by 22 centimetre by 14 centimetre, मतलब कि इसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट दे दिया है। तो कह रहा है कि find the rise in the level of water. तो बताइए कि कितना इसके वाटर में लेवल राइज होगा when the solid is completely submerged। यदि इस solid को completely इसमें submerge कर दिया जाए तो, मतलब कि solid of iron को इसके अंदर पूरी तरह से डुबा दिया जाए तो इसमें जो वाटर है कितना लेवल उसका हाई होगा, ठीक है। तो एकदम ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो ये मैंने बना दिया है ये लेवल का, ये वाटर का लेवल है करंटली, ठीक है। ओके, इसको मैं थोड़ा सा और इसको गाढ़ा बना दे रहा हूँ ताकि आपको पता रहे कि ये जो है लेवल ऑफ वाटर है, यहाँ तक आप लेवल ऑफ वाटर है यहाँ पर अभी। अब ये जो है जब इसको solid of iron को जब इसमें सबमर्ज करेंगे तो ये लेवल ऑफ आयरन थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा, और कितना ये ऊपर जाएगा तो मान लीजिए कि हम यहाँ पर इसको पहले इसको अंदर डालते हैं, तो हमने यहाँ पर इसको सेलेक्ट किया, अब इसको उठा करके हम इसको अंदर डालेंगे, तो हम इसको ऊपर से ले गए और देखिए इसमें चला जाएगा इसको अंदर। अब इसके अंदर हम ले जा रहे हैं और ये हम ले जा करके इसमें सबमर्ज कर दिए, ठीक है। अब रख दिया यहाँ पर। रखने के बाद होगा क्या, अब रखने के बाद ये इसका जो वाटर का लेवल है वो ऊपर चला जाएगा। तो कितना जाएगा ये पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि कितना ऊपर चला जाएगा उसका लेवल ऑफ वाटर। तो हम मान लेते हैं कि इसका लेवल ऑफ वाटर यहाँ तक पहुँच जाएगा, मतलब कि हम यहाँ पर यहाँ तक पहुँच जाएगा, लेट सपोज। तो मान लीजिए कि यहाँ यहाँ तक पहुँच जाएगा, मतलब कि ये जो लेवल ऑफ वाटर है वो ऐसे बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा, और यहाँ पर जो वाटर है वो फिल हो जाएगा, क्योंकि ये जो सॉलिड ऑफ आयरन हमने डाला है इसका जितना भी वॉल्यूम होगा उतने ही वॉल्यूम का ऊपर जो है ये वाटर राइज हो जाएगा, उतने ही वॉल्यूम का, ठीक है। मतलब कि ये जो ऊपर राइज हुआ है यहाँ से लेकर के और यहाँ तक, ये उतना ही राइज होगा जितना, उतना ही वॉल्यूम उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर राइज होगा जितना वॉल्यूम इस सॉलिड ऑफ आयरन का है। ओके, मतलब हमें क्या करना है कि ये जो बन गया है सिलेंडर, ठीक है, ये जितना राइज हुआ है, मान लीजिए कि हम एच, एच सेंटीमीटर मान लेते हैं कि राइज हुआ है, ठीक है, तो जो एच सेंटीमीटर राइज हुआ है, जितना ही ये वॉल्यूम ऑफ वाटर राइज हुआ है, ये एक तरह से cylindrical वॉल्यूम ऑफ वाटर है, cylindrical स्पेस है जो राइज हुआ है। तो यही सिलिंड्रिकल जो वॉल्यूम है ना, इसी को निकालेंगे हम यदि वॉल्यूम इसका, तो ये बिल्कुल उतना ही आएगा जितना इस सॉलिड ऑफ आयरन का जो वॉल्यूम है, है कि नहीं। जितना वॉल्यूम इस सॉलिड ऑफ आयरन का होगा उतना ही तो ये वाटर जो, वाटर का लेवल जो है राइज होगा उतने ही वॉल्यूम का। तो हम क्या कर लेंगे यहाँ पर सॉल्यूशन में, पहले यहाँ पर मान लेंगे let, let h centimetre of height, h centimetre be, h centimetre be the rise in the level of water, in the level of water, okay. तो मान लीजिए कि एच सेंटीमीटर जो है राइज हो रहा है लेवल ऑफ वाटर में, व्हेन, ये लिख देते हैं ये भी कि व्हेन क्या करने पर लेवल राइज हो रहा है, when the solid is completely submerged, when, when the solid of iron is completely submerged, completely submerged. तो कंप्लीटली जब सबमर्ज कर रहे हैं तो ये volume of level of water जो है मान लीजिए कि एच सेंटीमीटर राइज हो गया, ठीक है, हमने मान लिया। तो यहाँ पर हमें एक बात पता होनी चाहिए, we know that, we know that, uh, volume of water raised, जितना मतलब वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ पर रेज हुआ है वो इक्वल होगा वॉल्यूम ऑफ solid of iron, ठीक है। मतलब अब यहाँ पर देखिए वॉल्यूम ऑफ ये जितना भी राइज हुआ है उसका वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, तो pi r square h, pi r square h is equal to volume of solid iron, इसका होता है length into breadth into height. तो यहाँ पर जो ये एच है ना, वो ये हाइट ऑफ, ये जो है ना हाइट ऑफ सॉलिड आयरन है, कंफ्यूज मत होइएगा, ये सॉलिड आयरन का हाइट है। और यहाँ पर जो एच है वो ये वाली हाइट है जो हमने यहाँ पर निकाला है। तो यहाँ पर पाई की वैल्यू रख दीजिए twenty two by seven into R square. R की वैल्यू कितनी होगी, देखिए यहाँ पर diameter दे दिया है, diameter आपका है फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर, तो रेडियस हो जाएगा fifty six upon two centimetre, मतलब टू वन जा टू और ये टू टू जा फोर और टू एट जा सिक्सटीन, मतलब आ जाएगा ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। तो आपका रेडियस है ट्वेंटी एट सेंटीमीटर, मतलब ट्वेंटी एट का स्क्वायर इंटू एच, यही एच आपको फाइंड करना है। और लेंथ यहाँ पर क्या दिया है, देखिए यहाँ पर दे दिया है डायमेंशंस, यहाँ पर इसका यूज करेंगे तो लेंथ आपका है thirty two multiplied by breadth आपका ट्वेंटी टू इंटू हाइट आपका है फोर्टीन, ठीक है। तो ये हो गया वॉल्यूम इतना सेंटीमीटर क्यूब। अब हमें एच निकल जाएगा यहाँ से, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, देखिए एच बराबर निकालेंगे तो यहाँ पर हमें जो डिनोमिनेटर में है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे इधर, तो ये हो जाएगा thirty two into twenty two into fourteen multiplied by seven whole upon, देखिए ट्वेंटी टू से डिवाइड करेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी एट का स्क्वायर भी नीचे रहेगा यहाँ पर, तो ट्वेंटी एट का स्क्वायर का मतलब कि दो बार इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब ये हमारा एच बराबर निकल जाएगा यहाँ से, देखिए ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू से कैंसिल आउट हो जाएगा। अब ये फोर्टीन वन जा फोर्टीन होता है, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, और देखिए फोर से यहाँ चलेगा, फोर एट जा थर्टी टू, फिर टू वन जा टू एंड टू फोर जा एट, मतलब ये आ जाएगा फोर सेंटीमीटर। मीन्स एच बराबर आ गया आपका फोर सेंटीमीटर। तो लिख सकते हैं कि hence rise in the level of water is equal to four centimeter and this is your answer. Okay, thank you so much for watching. इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्योंकि मैंने सब कुछ बता दिया बहुत आराम से, बहुत धीरे धीरे। तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वैसे कमेंट नहीं रहेगा, मतलब कि सॉरी डाउट नहीं रहेगा, तब भी कुछ कमेंट जरूर किया करिए, ओके, ताकि मुझे इंस्पिरेशन मिलती रहे, मैं आपको ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहूँ। बाय।